हिंदी फिल्मों का मशुहूर डायलग है जिनके घर शीशे के हों दूसरे के घर पर पत्थर नई फेका करते राजस्थान के मुख्यमंत्री अशुक गहलोत को इस बात का अंदाजाख हो गया होगा राजस्थान के कॉंग्रेस के वरिष्ट विधायक और पुरो मंत्री महेंदर जी सिंग मालविये ने अपने ही सरकार पर आरोप लगा दिये हैं कि भारतिये ट्राइवल पार्टी के दो विधायकों को दो मौकों पर पांच-पांच करोड रुपे दे कर खरीदे हैं दरसल मुक्यमंत्री अशुक गहलोत ने राजस्थान में सियासी संकट के दौरान यहां आरोप बीजेबी पर लगाये थे कि कॉंग्रेस के विधायकों को 33-33 करोड रुपे में खरीदे जा रहे हैं अब जाकर पंचाय चुनाओ के दौरान परचार करते हुए उनके ही विधायक कह रहे हैं कि कॉंग्रेस ने भारतिये ट्राइवल पार्टी के दो विधायकों को राजसभा चुनाओ के मौके पर और दूसरी बार सियासी संकट के मौके पर दोनों ही विधायकों राजकुमार और राम प्रसाद को 5-5 करोड रुपे दिये यानि 10-10 करोड रुपे में खरीदे हैं यह आरोप बहुत संगीन है क्योंकि एक विधायक ने अपने ही सरकार पर यह आरोप लगाये हैं बदले में भारतिये ट्राइवल पार्टी के विधायकों ने आरोप लगाया है कि कॉंग्रेस के वरिष्ट विधायक महंदरजे सिंग मालविये 33 करोड रुपया ले रखे थे सरकार गिराने के लिए अब मुक्यमंतरी अशोग गलोत के उपर बड़ी जिम्मेदारी है कि अपने सरकार को पाक साफ साबित करें हमने तो बस यही कहा था कि इस तरह की बाते कही जा रही है कि जैसलमेर में होटेल्स में जब इधायक रुके हुए हैं उनके फोन टेप किये जा रहे हैं इस बात पर अपराधिक धाराओं के तहत मुक्यमंतरी अशोग गलोत ने मुझे पर मुकदमा दर्श कर लिया था अब उनके विधायक कह रहे हैं कि उनकी सरकार ने बिना नाम लिए मुक्यमंतरी अशोग गलोत पर सीधे-सीधे निशाना लगा रहे हैं कि 5-5 करोड रूपे दो मौकों उपर देकर विधायक खरीदे थे और उनकी विधायक पर जो होटेल में बन थे महिनल सीम बाल विये उन पर BTP के विधायक आरूप लगा रहे हैं कि 33 करोड रूपे बिगे थे ऐसे में अब मुक्यमंदरी अशोग गहलोत को मुकदमा दर्ज कराना चाहिए अपने विधायकों पर खुद की सरकार के उपर और भारतिय ट्राइबल पार्टी के विधायकों के उपर क्योंकि ये बहुत संगीन मामला है इसलिए कहते हैं कि जब आप शीशे के घर में रहें तो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं फेके क्योंकि जिस तरह से राजकुमार रोत गाड़ी की चाभी निकाली जा रही थी पुलिस द्वारा उन्हें पकड कर ले जाया जा रहा था रोते हुए उन्होंने वीडियो बनाया था और सब के सामने रोते हुए गये थे ऐसे में अचानक से उनका हिर्दय परिवर्तन हो गया और लोकदन्त की रक्षा के लिए होटेल में चले गए तब भी बात उठी थी कि ऐसे साधू कह रही थी कि कॉंग्रेस ने भी खरीद फरोख्त किये हैं इस तरह कि आरोग पहले भी लगे हैं जब बहुजन समाज पार्टी का विले हुआ था कॉंग्रेस में तब भी लोग कह रहे थे कि इतने भी दूद के धुले वे आजकल विधायक नहीं है कि बिना शर्त लोकतंत्र क पार्टी को मौका मिल गया है प्रदिस अध्यक सतीस पूनिया मुख्यमंत्री अशोग गरूत के शब्दों में ही उन पर हमला कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री बताएं कि राजस्थान में बकरा मंडी लगी थी या घोडा मंडी लगी थी क्योंकि यह बात उन्होंने बीजेप कि कुछ विधायक विधान सभा से अनुपस्थित हुए थे तब भी इस तरह की बाते चर्चा में थी दवी जुबान में कि हो सकता है कोन विधायकों से संपर किया हो कांगरेस ने प्रलोभन दिया हो ऐसे में ये कहना कि मैं साफ हूं और दूसरा गलत है ये कई मौकों पर स जरूरी हो गया है उनके लिए कि भारतिये ट्राइवल पार्टी के विधायकों की जो साख है उन्हे से खत्म करें क्योंकि भारतिये ट्राइवल पार्टी वहां कांगरेस को खत्म करते जा रही है और सरकार को समर्थन देने के बाद तो बिलकुल ही वो अगिया बैताल हो च इसलिए कॉंग्रेस के लिए जरूरी है कि उस इलाके में अपनी पैस्ट बनाए, भारतिये ट्राइवल पार्टी के विधायकों को डिस्क्रेडिट करें, इसलिए हो सकता है कि कॉंग्रेस की ये स्टेटीजी हो, लेकिन जिस तरह की बातें उस समय कही गई थी विधायकों के खरीद फरुद को लेकर निशियत रूप से कहा जा सकता है कि कॉंग्रेस के लिए बहुत अच्छी खबरें अभी भी नहीं आ रही है, लेकिन सब ख़बरों के बीच अच्छी खबर यह है कि पुरुफ उपमके मंत्री सचीन पैलट स्वस्त हैं, उनकी स्वस्त के लेकर कु के स्वस्त को लेकर जो संदेव व्यक्त किया जा रहा था, उसमें कोई सचाई नहीं है, अर्सान तक्रिल जैपुष शरतकुमार